हुआ है आप सब कैसे हूँ मिरा नाम है रहूल सर्मा मेरे हैजटेक रहूल सर केमस्ट्रि में आपका स्वागत है आज हम एक टोपिक पर इंपोर्टेंट टोपिक है इंपोर्टेंट पढ़ाता हूं जिसे आपको ज़्यादा ज़्यादा है परिक्साइं या पास में इस वज़े से तो आज हम पढ़ेंगे ठोसों में अपूंडता है मतलब सोलिड स्टेट है या सोलिड है या ठोस है उसके अंदर कुछ इसको हम दो भागों में करता है इलक्त्रोनिक तूटिया मतलब इलक्ट्रोनिक डिफैक्ट मतलब इसमें क्या होगा नाम से ही पता चल रहा है इलक्ट्रोनिय तूटिया करत क्या होता है कमी क्या होता है अब इलक्ट्रोनों की कमी हो जाए है यह ब हधिता हो जाए नहीं चेह जो जनकर और इसमें उन्हें परमकल के डिफैक्ट क्या बहुता है इलक्ट्रोनिय तूटिया एलक्ट्रोनिय क्यों exist की जो इलक्टूनिये तूटिया है यह कभ होंगी या कभ फोमेसन होगा यह तो शिल्टन या फिरू जर्मीनियम गुरूप होटीं के हैं शिल्टोन और गर्मीनियम दोनों के अंदर इस परकार का डिफैक्ट या हम क्या बोसकते हैं फिरूस के निदर को कुछ अन्न तत्त्तों और या आने ग्रूप के तत्त्तों को मिला कर उसे क्या बना लिया जाता है आर्द्चालक क का पूरा वीडियो बनाया हुआ यूआ मैरे वीडियो बना है एससे पहले उस सम सम्छाय के है तो आज हम इसी पर पढ़ेंगे, तो अब silicon और germanium के अंदर हम किसके impurity मिला दें, group 13 की या 15 की impurity मिला दें, तो silicon और germanium क्या बन जाते हैं, अर्ध चालक बन जाते हैं, क्या बन जाते हैं, अर्ध चालक, मतलब जिनमें चालकता परवाइद होती है, यदि हम आप मान ये temperature increase करते हैं, पर चालकता का मान कम होता है, उन्हें क्या बोलते हैं, यह मैंने पढ़ा दिया है, उसमें देख लेना, अब इधर देखो, अब इसमें क्या हो, जो group 14 है, इसके अंदर group 15 या group 13 की impurity मिलाते हैं, तो उन से क्या बनता है, अर्ध चालक बनता है, और इनके मिलाने से कौन-कौन से बनते हैं, एन पर का अर्ध चालक और पी पर का अर्ध चालक का निमान होता है, क्या होता है, एन पर का अर्ध चालक या दूसरा पी पर का अर्ध चालक, यह रिदियु में बना दिया उसमें देखना थोड़ा सा बता देता हूँ कि n परकार के अर्द चालक में क्या होगा स्लिकॉन है स्लिकॉन क्रस्टल है इसके अंदर हम किसकी मिलादें फोस्फोरांस की जब फोस्फोरांस की इंपिरिटी मिलाते हैं तो इस वज़े से फोस्पोरस और सिलिकॉन के मद्द बॉंड का पॉर्मेशन तो हो जाता है परन्तु फोस्पोरस के पास क्या हो जाता है एक एलक्टोन एक्स्रा रह जाता है क्या रह जाता है एक एलक्टोन एक्स्रा रह जाता है क्योंकि फोस्पोर यह किस की तरह करेगा अर्द चालक की दाए है मतलग इस इलक्टोन की वज़ेसे इस अर्द चालक में इलक्टोन से स्टाइब यहां पर की अधिक्ता की वज़े से तो क्या वोला एक त्रूटिया क्या है इसके अंदर क्या करें कि आभें सिर्फ फोसस की जगह कौन मिला दें बोरोन दें तो बोरोन की वैलनस कितने होती है थे थह झाला चार बोरोन की तीन स्य कोन की टीन चलिकम से बना लेता है कौन चलिशी लिचलिक गुठा है कि इस अधिन पर कैसा चार्ट होता है अब यहां पर इलक्टोंत कमी पना हुए है यहां फलेटीग में है तो इलक्टोनों की कमी की वज़े से जो तुरूटिया कहते हैं तो अब आपको समझ में आ गया होगा अच्छे दिन उन्हें करेंगे जो इलक्टोनों की वज़े से जो तुरूटिया उत्पन होती है करें से तुरूटिया जागों के हैं क्या है एसमें क्या होगा कोई भी सोलीड है हिदा दिखू कोई भी सोलीड है वो धनाये अरेना इन से मिलका बना होता है उनका arrangement fix होता है तो यहां पर परकार शोता है इनका arrangement fix होता है इनका arrangement fix है अब इन में से यह पर्माण हो है यह या क्या हो जाएं तो धनायन भार निकल जाएं या फिर रिनायन भार निकल गया अब धनायन का भार निकलते ही यहां पर क्या हो गया दो सुत्पन हो गया क्या हो गया दो सुत्पन हो गया अब इस क्रस्टल के अंदर धनायन भार निकला तो धनायनिक दोस्वा तो धनायनिक दोस यहां पर मानु भा निकलाए न या फिर आयन भा निकले यहां पर पूरा रबाद भा निकला क्रस्तल से बहार चला जाएगा या इसके लिच्ट इस ना न क्या जाने से तो इस परकार प्रकार के दोस्तूर चेह ति और यहां पर परमानी या बिंदू दोस को भी हम तीन भागों में डिवाइडेशन करते हैं स्ट्राइक्योमेट्रिक दोस और कौन सी इंपुरिटी दोस असुदिता दोस या असुद्धी दोस भी होते हैं यह हम अगले वीडियों पढ़ेंगे डिटेल वाइच अना तीनों क सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों को सेयर करें उनको भी प्रोफिट हो कोई टोपिक आपको समझ भी नहीं आ रहा हो मेरी कोमेंट में कर दें मैं उस पर आपका वीडियो बना दूंगा सो थैंक्स